हाँ सर।
यहाँ तक हमने पूरा कर लिया था, दिक्कत बोलिए। हमने crystal field theory octahedral complexes में करके ये सब तक समाप्त कर दिया। यहाँ तक डाउट बोलो, और नहीं हो तो बोलो नहीं है सर, आगे बढ़िए।
नहीं है सर।
बाकी लोगों जागते रहो और जवाब दो। ओ बाकी लोगों,
नहीं है सर।
चलो भैया कम से कम एक ने बोल दिया, बाकी बढ़िया सोते रहें, अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं बच्चों। केस टू है टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के केस में स्प्लिटिंग, जिसे आ, उस क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन को डेल्टा टी नाम दिया गया। क्यों? ये वैल्यू कैलकुलेट भी की जा सकती है। अब देखते हैं क्या है ये। सबसे पहले बात, पहला पॉइंट मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले मैं आपको स्प्लिटिंग बता दूं। सर स्प्लिटिंग में फ़र्क क्यों पड़ रहा है बच्चों? सेंट्रल एटम के इर्द गिर्द अगर कंबाइनिंग एटम आएंगे तो सेंट्रल एटम जो कि हमारा डी ब्लॉक का मेटल एटम भी हो सकता है, आयन भी हो सकता है, लोगों के आने से इंटरनल एनर्जी तो बढ़ेगी ही, तो एनर्जी तो बढ़ी गई सबकी, लेकिन डी की डीजेनरेसी टूट जाएगी। अच्छा टूट गई। टूटने में सर जब लोग आ रहे थे कैसे, along the coordinate axis, along the coordinate axis कब आ रहे थे? जब ऑक्टाहेड्रल स्पीशी बन रही थी, जब कोऑर्डिनेशन नंबर छः था। कोऑर्डिनेशन नंबर चार के केस में बच्चों हम फिलहाल टेट्राहेड्रल की ही बात कर रहे हैं, तो कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन नंबर चार के केस में जब आने वाले लिगेंड्स अपने लोन पेयर के क्लाउड टेट्राहेड्रली लेके आएंगे, इसका मतलब अगर आप टेट्राहेड्रल सोचो तो तीन बॉन्ड होते हैं नीचे की तरफ जो कि ट्रायंगुलर बेस बनाते हैं, और एक ऊपर की तरफ निकला रहता है, ये सबके बीच में 109 डिग्री 28 मिनट का एंगल होता है। इसका अर्थ ये है बच्चों कि कोई भी एंगल या कोई भी आने का ओरिएंटेशन कोऑर्डिनेट एक्सिस के अलोंग तो नहीं हो रहा, सब कोऑर्डिनेट एक्सिस के बीच में आ रहे हैं। ये भले आपको ना दिख रहा हो, ये वाला, ये वाला, ये आपको लग रहा हो, लेकिन ये, ये बाहर निकला हुआ है ना बेटा, बाहर टेट्राहेड्रल में ट्रायंगल, ये अलोंग the coordinate axis थोड़ी है, वो तो टू डी बना रहे तो ऐसा लग रहा है। तो क्योंकि अगर कोई आने वाले ligands along the coordinate axis आके टेट्राहेड्रल कॉम्पोजिशन बना पाएंगे, तो बच्चों अब बताओ कौन से डी ब्लॉक के ऑर्बिटल्स को ज्यादा रिपल्शन महसूस होगा, जिनके electron lobe along the coordinate axis आते हैं। तो अनलाइक ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स, टेट्राहेड्रली जब सेंट्रल एटम के इर्द गिर्द लिगेंड्स आते हैं तो जो स्प्लिटिंग है वो दूसरे प्रकार से हो जाती है। कैसे? जो lobe along the coordinate axis lie करते हैं उनकी एनर्जी बढ़ जाती है, और बढ़ेगी कैसे sir? Energy can not be created not destroyed. तो इनको जो एक्स्ट्रा एनर्जी मिली वो दूसरों को लूज करनी पड़ेगी। किसने लूज की? ईजी सेट ने।
तो ये जो स्प्लिटिंग हो गई इसमें ई जी सेट नीचे आ गया, टी टू जी ऊपर आ गया, मतलब D X two Y two D Z square नीचे और T two D X Y D Y Z D Z X ऊपर दिख रहा है अपन को। ये जो स्प्लिटिंग है ये कहलाती है स्प्लिटिंग, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग, लेकिन जब टेट्राहेड्रल कॉम तो डेल्टा टी से रिप्रेजेंट कर दिया गया है। अच्छा, वो वाला कंट्रीब्यूशन अभी भी है सेम, क्या कि ये जो तीन ऊपर गए ये किसकी एनर्जी लेके गए, इन दो की, तो ये दो बटा पाँच और ये तीन बटा पाँच। ये याद करने का तरीका है बेरी सेंटर से, है ना, बाकी का ये कोई जस्टिफिकेशन तो नहीं मानूँगा मैं, हाँ, लेकिन ये याद रहना चाहिए, ठीक है। अब अगर आप देखो बेटा तो जो डेल्टा टी है वो जान के मैंने ना, आप कहोगे सर ये बच्चे ने फ्रेश पेज में नहीं बनाया, एक्चुअली इसने सही काम किया, क्योंकि अपन ने जो फोटो बनाई होगी तो देखो जब ऑक्टाहेड्रल के केस में मैंने स्प्लिटिंग की थी ना तो एक्चुअली बेटा वो वैल्यू ज़्यादा होती है। क्यों? अरे यार जब छः लोग आके प्रतिद्वंद फैलाएँगे तो ज़्यादा स्प्लिटिंग होगी, ज़्यादा रिपल्शंस होंगे कि जब चार लोग आएँगे। सर चार लोग कम होते हैं छः से। तो एक्चुअल सच्चाई बच्चों टेट्राहेड्रल के केस में जो स्प्लिटिंग का मैग्नीट्यूड होता है वो काफ़ी कम होता है, इसलिए मैंने इसको छोटा भी बनाया है ताकि आपको फोटो से ही बात याद भी रह सके। और सर टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग में टेट्राहेड्रल कम होती है, ठीक है, कोई कोई रिलेशनशिप है? हाँ बेटा, एक स्टैटिस्टिकल रिलेशनशिप भी है। आइए वो आपको अब मैं पॉइंट क्रमांक वन दिखा दूँ। यहाँ पे मैंने लिखा है कि टेट्राहेड्रल के केस में जो स्प्लिटिंग होती है वो छोटी होती है एज कंपेयर टू ऑक्टाहेड्रल, मैं समझा चुका हूँ। और एग्जैक्ट इसका रिलेशनशिप है डेल्टा टी जो होता है वो चार बटा नौ होता है डेल्टा नॉट, मतलब कोई भी लिगेंड अगर टेट्राहेड्रली आएगा और वही लिगेंड ऑक्टाहेड्रली आएगा तो जब वो टेट्राहेड्रल के केस में स्प्लिटिंग करेगा वो फोर बाय नाइन टाइम्स होगी जब वही ऑक्टाहेड्रल केस में करेगा। हेलो, चलो रोमन नंबर टू यहाँ पे पढ़ देता हूँ। क्योंकि टेट्राहेड्रल रिलेटिवली स्मॉलर होता है in magnitude, hence hence forced pairing of electron generally do not take place. क्यों? अरे सर ये स्प्लिटिंग ऐसे ही बहुत छोटी है, ऑक्टाहेड्रल में तो आपने वीक और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड में बात की थी, लेकिन बेटा यहाँ पे तो इन जनरल ऐसे ही डेल्टा टी काफ़ी छोटा है। अगर काफ़ी छोटा है तो क्या हो जाएगा सर? तो होगा ये बेटा कि पहला इलेक्ट्रॉन गया, दूसरा इलेक्ट्रॉन गया, तीसरे इलेक्ट्रॉन में तुमको सोचना पड़ेगा, तो तीसरा इलेक्ट्रॉन ऊपर ही ना जाएगा। क्यों ऊपर जाएगा? अरे यार ये वैल्यू ऐसे ही बहुत कम है। हेलो, वीक फील्ड लिगेंड में ऑक्टाहेड्रल केस में होता था ना वीक की डेल्टा नॉट अगर कम है तो आदमी ऊपर चला जाता है, क्योंकि पेयरिंग करने में भी एनर्जी लगती है ना, बोलना पड़ेगा। हेलो, तो इसमें ऐसे ही डेल्टा इसका स्प्लिटिंग इतनी कमजोर है कि अगला इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, वो पेयर क्यों होगा, वो ऊपर ही जाएगा, बहुत दूर थोड़ी जाना है।
Yes sir.
तो, हेलो, तो यहाँ पे फोर्स पेयरिंग वाली बात जो वीबीटी में अपन ने कही थी वो नहीं करेंगे, और यहाँ हमको फोर्स पेयरिंग वाली बात का आवश्यकता है, क्योंकि फोर्स पेयरिंग हमको ऐसे ही गलत लगता है। क्यों? क्योंकि वो हुंड्स रूल का उल्लंघन है। हुंड्स रूल किससे बना? क्वांटम थ्योरी से। और क्वांटम थ्योरी का आधार से क्या बना? वीबीटी। तो वीबीटी ने अपने जिस थ्योरी जो उसका बाप था, अपने बाप को गलत बोल दिया। और हमने देखा जब ऑक्टाहेड्रल ने स्प्लिटिंग वाली बात बताई तो वो फोर्स पेयरिंग हो भी नहीं थी रही थी, वो एक्चुअली आफबाउ और हुंड्स रूल फॉलो हो रहा था। एक्चुअली वीबीटी को ये नहीं पता था कि डी ब्लॉक में स्प्लिटिंग हो जाती है। तो ऑक्टाहेड्रल में स्प्लिटिंग हुई और उसके कारण हमने चीज़ों को समझ लिया, तो there was no force pairing. और टेट्राहेड्रल में भी स्प्लिटिंग होती क्योंकि स्प्लिटिंग तो होगी, लेकिन मैग्नीट्यूड कम होने के कारण यहाँ पे फोर्स पेयरिंग वाली बात करने की आवश्यकता ही नहीं है। हेलो, तो यहाँ पे भी हमने टेट्राहेड्रल में सारे बातों को जस्टिफाई कर लिया। मेरी बात समझ में आ रही है सबको? बोलना पड़ेगा।
Yes sir.
चलो, तो ये हो गया बच्चों फोटो जो आपको पता होने। सर स्क्वायर प्लेनर की स्प्लिटिंग क्यों नहीं बता रहे बेटा? एनसीईआरटी जेईई मेंस NEET नहीं कहता, हालाँकि एडवांस कहता है और मैंने शायद यहाँ पे बनवाया भी है, इसके पहले आपने देखा होगा अगर आप पास पीडीएफ, तो हमने स्क्वायर प्लेनर के केस में भी स्प्लिटिंग की है, लेकिन स्क्वायर प्लेनर के केस की स्प्लिटिंग मैं आपको नहीं समझा रहा हूँ, क्यों, वो आप छोड़ सकते हो। ठीक है, आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट। सर अब इतनी बातें जानने के बाद अब बोर्ड में ये सवाल कैसे आते हैं बच्चों? ये क्लासिक सवाल है बोर्ड लेवल का जो कि आपको पूछा जाता है और जाता ही है। आइए इस सवाल को समझा दूं मैं आपको। देखो सवाल ये है कि हमको बोला जा रहा है एक्सप्लेन करो कि N I C L four two minus paramagnetic है और एन आई सी ओ ये डायमैग्नेटिक है। Also give their hybridization and shape. Now we will not undergo any splitting कुछ, सॉरी फोर्स पेयरिंग और ये सब हम, हमको कोई जरूरत नहीं तुमको मैग्नेटिक बिहेवियर बताने की, हमको मत बताओ, हम एक्सप्लेन कर देंगे कि ये होगा। वही सवाल है। तो सबसे पहले N I C L four two minus coordination number चार है, निकल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है four S two three D eight, हम मैंने सीधा निकल प्लस टू का लिख दिया, फोर एस का हटा दिया, थ्री डी में आठ है, थ्री डी में आठ है, ये आठ है, लेकिन सर स्प्लिटिंग हो जाएगी, टेट्राहेड्रल स्प्लिटिंग होगी तो पहले कौन भरेगा ई जी, फिर कौन भरेगा टी टू जी। लेकिन आइए इन आठ इलेक्ट्रॉन्स को भर दें, सर पहला, दूसरा, सर तीसरा, चौथा, पांचवा, पांच के बाद छः, सात और आठ, कोई तकलीफ? क्योंकि टेट्राहेड्रल है, फोर्स पेयरिंग टेट्राहेड्रल है, पेयरिंग कभी होगी नहीं, पहले आदमी ऊपर ही जाएगा। अच्छा, इसको देख के बताइए, इसमें क्या कोई इनर, कोई डी खाली हो रहा है, कोई बच रहा है? नहीं, डी खाली नहीं है, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी? एस पी थ्री। और मैग्नेटिक नेचर क्या होगा? पैरामैग्नेटिक। क्यों? क्योंकि दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं। आगे बढ़ता हूँ, दिख भी रहा है अपने को सब। तो हालांकि अब ये क्या कह दे रहा है, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी को तो पता भी है क्या कि क्लोरीन वीक फील्ड लिगेंड है। क्या पता है? क्लोरीन वीक फील्ड लिगेंड है। अगर आपको इसको बिना स्प्लिटिंग कराए सोचना है तो आप ऐसे भी सोच सकते हो, क्योंकि आप लिगेंड की स्ट्रेंथ जानते हो किससे, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी से, तो आप ऐसे भी बता सकते थे और आप ऐसे भी बता सकते हैं क्या कि भैया डी है एक दो तीन चार, वीक फील्ड लिगेंड है तो फोर्स पेयरिंग नहीं होगी, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऐसे भी दिख रहा है। कोई तकलीफ बच्चों?
तो हाइब्रिडाइजेशन हो गया एस पी थ्री, क्यों? क्योंकि वीक फील्ड है, so force pairing will not take place, hybridization हो गई, शेप ये हो गया, मैग्नेटिक मोमेंट ये आ गया, कोई तकलीफ। नेक्स्ट, अब एन आई सी ओ, अगर आपने स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज देखी है बच्चों तो सी ओ सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लिगेंड है, स्ट्रॉन्गेस्ट लिगेंड है तो स्प्लिटिंग छोड़ो ना। अब आपको ऐसे ही समझ में आती बात, क्यों स्प्लिटिंग छोड़ो कह रहा हूँ, क्योंकि बेटा डी ब्लॉक की स्प्लिटिंग आती भी नहीं है ना आपको, आपको जानने की ज़रूरत भी नहीं है। अगर आपको बोर्ड में सवाल आता है तो आप सीधा बिना ये स्प्लिटिंग दिखाए आप सीधा ये भी काम कह सकते हो और सीधा ये कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको ये बात पता है कि स्ट्रॉन्ग फील्ड होगा तो फोर्स पेयरिंग होगी, और फोर्स पेयरिंग क्यों होगी उसका भी आप रीज़न जानते हो। लेकिन एक्चुअली BOARDS आपसे उतना नहीं पूछता, BOARDS आपसे केवल ये जानना चाहता है कि अगर आपको ये बात पता है स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से तो आपको पता है, तो अगर कोई लिगेंड वीक है तो वो फोर्स पेयरिंग नहीं करा पाएगा, अगर कोई स्ट्रॉन्ग है तभी वो फोर्स पेयरिंग करवा पाएगा। तो वही मैं नीचे कह रहा हूँ, भले स्क्वायर प्लेनर की हमको स्प्लिटिंग ना पता हो ना याद हो, हम फिर भी ये काम को ऐसे लिखते हैं। इससे आपका जेई और NEET के भी सवाल हो जाते हैं, क्योंकि उसमें ए बी सी डी में हाइब्रिडाइजेशन और शेप पूछते हैं कि अगर N आई सी ओ फोर है तो निकल का स्टेट हो गया four S two three D eight, क्यों? क्योंकि कार्बोनाइल में कोई चार्ज नहीं होता, ये न्यूट्रल लिगेंड हो गया, तो निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो हो गया, तो हमने four S two three D eight बना दिया। हमने कहा सी ओ एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो फोर्स पेयरिंग होगी, तो हमने फोर एस के दो इलेक्ट्रॉन को अंदर ढकेल दिया। अगर अंदर भी ढकेला उसके बाद भी, अ, अंदर का डी तो कोई खाली नहीं है, तो अभी भी हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री होगा, शेप टेट्राहेड्रल होगा, बस इसका मैग्नेटिक कैरेक्टर हो जाएगा डायमैग्नेटिक, क्योंकि सारे के सारे इलेक्ट्रॉन स्पेयर्ड हो जाएंगे। देखो नीचे मैंने फोटो बनाई भी है, किसी को तकलीफ? अच्छा हाँ, नीचे बच्चों इसका डी का कॉन्फ़िगरेशन गलत बना हुआ है, क्यों? क्योंकि फोर एस के इलेक्ट्रॉन जब अंदर ढकेले जाएंगे तो यहाँ से खाली होके ये पेयर्ड हो जाएगा और ये पेयर्ड हो जाएगा। आप अगर नीचे की फ़ोटो देखो तो उसने लास्ट के दो डब्बों में पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स नहीं भरे, भरने चाहिए थे। कोई तकलीफ? अभी बोलना पड़ेगा।
No sir.
चलो, अ, फिर ये बच्चों एनसीईआरटी का सॉल्ड एग्जांपल है, हो गया, कर ही लेता हूँ। अ, हमको ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स बनाने हैं इसके, तो एफ ई है मेटल और दो अमोनिया है, दो सी एन है, तो सो दो अमोनिया चार सी एन है, मतलब ऑक्टाहेड्रल बनेगा। तो ऑक्टाहेड्रल में दो अमोनिया है तो हमको पता है ये M A two B four का फॉर्म है, तो ये बना दिया तो ट्रांस हो गया, साथ बना दिया तो सिस हो गया। तो ऐसे आपको BOARDS में भी बनाने को आते हैं। और बोला है find out the following two coordination energy which is chiral. अब कायरल क्या होता है बच्चों? ऑप्टिकल आइसोमरिज्म कौन दिखा पाएगा? जिनके सारे के सारे, जिनके सारे के, अ, नहीं नहीं सारे के सारे यहाँ पे, अ, वो वाली बात, यहाँ पे कायरल का मतलब बच्चों कार्बन के रिस्पेक्ट में नहीं है, यहाँ कायरल का मतलब वो है जो ऑप्टिकली एक्टिव हो। और ऑप्टिकली एक्टिव कौन होता है बच्चों? आप याद करो कोऑर्डिनेशन नंबर इसका कितना होगा, दो, और ये भले दो है लेकिन ये बाईडेंटेट लिगेंड है, तो दो इंटू दो मतलब ये टोटल कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाएगा छः।
छः के केस में शायद हमने देखा भी हुआ है, आ, हम सिस भी बना सकते हैं, इसका ट्रांस भी बना सकते हैं, हालाँकि यहाँ बना नहीं हुआ है पर आपने बनाया हुआ है, मैं आपके लिए कर देता हूँ। सिस भी बना सकते हैं और ट्रांस बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे क्रोमियम हो गया, इसका ऑक्टाहेड्रल दिखाना है तो आपने ऐसे दिखा दिया, ये एक ऊपर एक नीचे। अगर आप इसका ट्रांस बनाओगे तो ओ एक्स यहाँ पे आ जाएगा, ओ एक्स यहाँ पे आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका ऊपर सी एल नीचे सी एल। लेकिन इसका अगर आप मिरर इमेज बनाओगे तो वो सुपर इम्पोजेबल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ऑप्टिकली इनएक्टिव, तो ये कायरल नहीं हो सकता। तो कायरल कौन सा होगा? कायरल होगा इसका सिस वाला वर्जन। सिस वाला वर्जन कैसे बनाते हैं ये मैंने आपको दिखाया भी हुआ है, एक बार फिर से बना देता हूँ आपके लिए। सिस वाला वर्जन कैसे बनाओगे कि एक सी एल इधर, एक सी एल इधर, एक ओ एक्स फॉर इंस्टेंस इधर आ गया, एक ओ एक्स फॉर इंस्टेंस इधर आ गया, और इसका जब आप मिरर इमेज बनाओगे तो वो आपको कुछ ऐसा दिखेगा। बात समझ पा रहे हो? तो क्या ये कायरल होगा बेटा? हाँ सर, ये बिल्कुल कायरल होगा, क्योंकि ये non super imposable mirror image है। कायरल से ये मत सोच लीजिएगा कि कायरल केवल कार्बन का टेट्राहेड्रल वर्जन होता है। Everything is known as chiral stereocentre which has the capability to have two different stereoisomers having same molecular formula, same structure formula, but different orientation, uh, sorry, but different tendency to rotate plane of polarized light. एक क्लॉकवाइज घुमाएगा, दूसरा एंटी क्लॉकवाइज। हर ऐसा केंद्र कायरल कहलाता है। कोई तकलीफ बच्चों? Dead class is very difficult to teach. मैं भी सिलेबस ही ख़त्म कर रहा हूँ, पर कम से कम थोड़ा सा वो बनाए रखिए जी। धन्यवाद। आगे बढ़ रहा हूँ मैं। ऐसे ही एग्जाम्पल और आते रहते हैं बेटा, मैं सारे एग्जाम्पल डिस्कस कर ही दे रहा हूँ। नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बताने हैं, स्क्वायर प्लेनर, ये तो आसान से बात हो गई, ये तो बता ही दे रहा है स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स है। तो प्लैटिनम है, सी एन फोर है, टू माइनस है, स्क्वायर प्लेनर है, मतलब D S P two hybridise होगा क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर चार है। हमको वैसे पता है C N minus ion strong field ligand है, तो फोर्स पेयरिंग कराएगा। प्लैटिनम हमने डी ब्लॉक पढ़ा हुआ है तो हमको उसका प्लैटिनम का कॉन्फ़िगरेशन याद होना चाहिए, six S zero five D eight, अजीब सा होता है, तो, तो लेकिन या, अच्छा नहीं, ये तो प्लैटिनम का ये थोड़ी होगा बच्चों। प्लैटिनम का कॉन्फ़िगरेशन को मुझे डी ब्लॉक से याद दिलाएगा, जैसे निकल, प्लैटिनम, पैलेडियम और प्लैटिनम, ऐसा था ना, P D P T. Hello, तो ये कौन सा पीरियड था बच्चों? फोर्थ पीरियड ना, तो ये होता है four S two three D eight. लेकिन ये हो जाता था आपका पैलेडियम हो जाता था फाइव एस टू नहीं होता था, और फोर डी, मेरे हिसाब से ये शायद ज़ीरो और टेन हो जाता था, और प्लैटिनम सिक्स एस वन और फाइव डी नाइन हो जाता था, ऐसा ही है ना?
नहीं, यहाँ पे तो दोनों उधर चले गए वो करने के लिए, और इसका प्रॉपर्टीज़ बताती थी कि आठ आए नौ हो जाता था। एक बार डी ब्लॉक चेक कर लो बच्चों, चलो खैर चेक कर लीजिएगा क्या मतलब है। तो आप जब देखेंगे तो शायद जो भी उसका ग्राउंड स्टेट में कॉन्फ़िगरेशन आएगा, मैं कहता हूँ कहीं भी हो, पहले तो जो भी एस में होगा वो निकलेगा और फिर डी के निकलेंगे। तो अगर तुमको प्लैटिनम का स्टेट क्या है यहाँ पे, प्लस टू का स्टेट है, तो प्लैटिनम अगर प्लस टू के स्टेट में है तो दो इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं तो दो कहीं भी हो, अल्टीमेटली ये तो जीरो ही होगा और इससे ही निकलेंगे बाकी के। तो ये बच गया आठ, है ना। तो आठ हुआ तो इसका ग्राउंड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन हो गया कुछ ऐसा। सर ऐसा क्यों भरा है? क्योंकि बेटा मैंने पहले से मान लिया है कि C N minus N four strong field ligand है, तो आठों को मैंने ऐसे भर दिया। अगर ऐसा भर दिया तो एक डी खाली हो गया, तो D S P two hybridize हो गया। और इन this case इसके वो क्या हो गए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो, तो इसका मैग्नेटिक बिहेवियर क्या हो गया, डायमैग्नेटिक। कोई तकलीफ? अब बात आती है बच्चों बाकी की थ्योरी की। एक लिमिटेशन जो नहीं बता पाया था वीबीटी, वो ये था कि कॉम्प्लेक्सेस जनरली कलर्ड क्यों होते हैं। शायद हमने डी ब्लॉक में किया हुआ था, आइए एक बार इसको फिर से करते हैं। रीज़न उसका स्प्लिटिंग ही है। तो इंग्लिश कहती है the colour in coordination complexes can be explain in terms of crystal field theory because electron in ground state of d orbital can easily make a D D transition in visible range due to splitting of degeneracy of d orbital. कहने का अर्थ यह है कि <clears throat> कॉम्प्लेक्सेस जनरली रंगीन इसलिए होते हैं, जैसे एग्जांपल भी दिख रहा है आपको आ, कि टी आई, अच्छा पहले मैं आपको हिंदी बोल दूं बेटा, फिर मैं आपको ये बाकी बातें समझाऊंगा। जो इंग्लिश अपन ने लिखी वो ये कहती है कि भाई देखो, जो हमारे वो वाले कॉम्प्लेक्स होते हैं ना, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स होते हैं ना, उनके केस में डी की स्प्लिटिंग हो जाती है। अच्छा, उससे क्या हो जाता है, उससे क्या होता है कि कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। आ, क्या करने में बच्चों, विजिबल रेंज से एनर्जी लेगा, एनर्जी लेके एक्साइट होगा, एक्साइट होना इसके लिए बहुत आसान है, विजिबल रेंज की एनर्जी से एक्साइट हो जाएगा, एक्साइटेड स्टेट में जाएगा और वापस एनर्जी को रिलीज़ करके घूम घूम के वापस आएगा। हमने हाइड्रोजन चैप्टर में इलेवेंथ में पढ़ा होगा। और जब ये एनर्जी फेंकेगा तो रंग आएगा। अच्छा, जो खा रहा है वो विजिबल रेंज का एनर्जी है, तो जो फेंकेगा वो भी इसका एक कॉम्प्लीमेंट्री कलर होगा। हमने देखा हुआ है विबग्योर का एक वैगन व्हील बनाया था, उससे कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स का एक स्टैटिस्टिकल व्हील है वो। अच्छा, तो सर कोई भी नॉर्मल वाइट लाइट में या कोई भी नॉर्मल विजिबल रेंज के रेडिएशन में ये एक्साइटेशन आराम से हो सकता है और केवल इनमें ही स्प्लिटिंग होती है। बाकी केस, केस में तो अ-, अगर इलेक्ट्रॉन को एक्साइट होना है तो एक शेल से दूसरे शेल जाना पड़ेगा। यहाँ पे तो सर डी की डीजनरेसी छूटने के चक्कर में अंदर ही अंदर हो जाता है और विजिबल रेंज की एनर्जी इतनी कैपेसिटी रखती है कि ये एक्साइटेशन करवा दे। अच्छा, इसीलिए डी ब्लॉक के कंपाउंड जनरली कलर्ड होते हैं। लेकिन एक बात और, कौन सा इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर सकता है बच्चों? जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो। तो सच्चाई ये है कि कोई भी डी ब्लॉक का कॉम्प्लेक्स कलर्ड होगा कि नहीं होगा, उसका एक बहुत अच्छा, भाई आपको रटा ना हो तो भी कलर तो रटने पड़ते हैं, बहुत पावर के एडवांस में पूछे जाते हैं। बोर्ड, मेंस और NEET केवल आपसे कई बार ये पूछता है कि बताओ इनमें से कौन-कौन कलर्ड होगा। तो बच्चों अगर किसी के भी कॉन्फ़िगरेशन में अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हैं तो अनपेड इलेक्ट्रॉन्स ही बच्चों एक्साइट करते हैं, पेयर्ड खुश रहता है, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक्साइट नहीं होता विजिबल रेंज की एनर्जी से। तो एक बात आप ध्यान रखिए कि आज से कभी भी आपको अनपेड इलेक्ट्रॉन मिले तो ही संभावना है उस कॉम्प्लेक्स के कलर दिखाने की। आइए एग्जाम्पल से देख लेते हैं। हमको पूछा जा रहा है, एग्जाम्पल वन है कि T I C L three anhydrous यानी कि सूखा हुआ, मतलब पानी कोई लिगेंड बन के नहीं आएगा, ये कलरलेस है। लेकिन T I C L three जो कि हाइड्रेटेड है, मतलब इसमें पानी भी लिगेंड की तरह आ सकते हैं, ये कलर्ड है। इसको आप एक्सप्लेन कैसे करोगे? तो कहता है रीज़न देखो, कहता है रीज़न ये, अच्छा रीज़न में हालाँकि कलर भी लिखा हुआ है, वॉयलेट कलर का होता है टाइटेनियम का, जब क्लोरीन के साथ हाइड्रेटेड कॉम्प्लेक्स बनता है तो कलर्ड होता है। उसका कलर आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, कलर केवल एडवांस पूछता है, आप भूल सकते हो। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि क्यों क्लोरीन के केस में एक्साइटेड है। तो टाइटेनियम का अटॉमिक नंबर है बाईस, टाइटेनियम प्लस थ्री के स्टेट में है तो फोर एस के दो इलेक्ट्रॉन और थ्री डी का एक इलेक्ट्रॉन, तो हो जाएगा थ्री डी वन। लेकिन हमको पता है, ये यहाँ से फोटो से आपको केवल ये देखना है कि अनहाइड्रस मतलब पानी नहीं था और हाइड्रेटेड मतलब पानी आ गया। पानी हमें पता है एज अ लिगेंड की तरह बिहेव कर सकता है और क्लोरीन काउंटर आयन है। ये देखो फोटो बनी हुई है। तो टी आई जब छः पानी के साथ हाइड्रेट हो जाता है तो एक कॉम्प्लेक्स बना लेता है। ऐसा हाइड्रेटेड कॉम्प्लेक्स जो है वो कलर इसलिए दिखाएगा क्योंकि water as a ligand splitting करा देगा, और जब ये स्प्लिटिंग हो जाएगी तो जो भी हमारा अनपेड इलेक्ट्रॉन है ये काफ़ी आसानी से एक्साइट कर लेगा। यहाँ पे अनपेड इलेक्ट्रॉन दिखाना चाहिए तो दिखा दिया, और एक्साइट कर लेगा तो कलर दिखाएगा। इसलिए टाइटेनियम जब हाइड्रेटेड है, पानी के साथ है, तो कॉम्प्लेक्स के फॉर्म में, इसलिए कलर दिखाता है, और जब अनहाइड्रस है तो ऐसा कोई लिगेंड है ही नहीं, तो इसलिए वो कलरलेस रहता है क्योंकि स्प्लिटिंग ही नहीं होती, कॉम्प्लेक्स नहीं बनता। आगे बढ़ता हूँ, रोमन नंबर टू दूसरा एग्जाम्पल है। कहता है the influence of ligand on the colour of a complex may be illustrated by considering the nickel का पानी के साथ complex which forms the nickel chloride is dissolved in water. If the bidentate ligand En is progressively added. अब बच्चों समझ लो, ये एक्चुअली जो एग्जांपल है ना बच्चों, ये एनसीईआरटी ने पूरा का पूरा एक पेज यूज करके कलर के फॉर्म में बताया। और फिर से मैं वह बात कह रहा हूँ, कलर याद होना केवल एडवांस को पसंद है, मेंस तक को पसंद नहीं है। अ, लेकिन आपको मैं एक ये एग्जांपल बता देता हूँ जो एनसीईआरटी ने बताया। एनसीईआरटी ने एक्चुअली, अ, एक एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है, अ, जो कि ये दर्शाता है कि जैसे जैसे मजबूत लिगेंड आता जाता है वो स्प्लिटिंग बढ़ाता जाता होगा, और स्प्लिटिंग बढ़ाने के चक्कर में विजिबल रेडिएशन की जो एनर्जी आएगी वो जब ऊपर जाएगी, भाई स्प्लिटिंग मान लो अगर बढ़ रही है, अगर स्प्लिटिंग बढ़ रही है, तो ये एनर्जी गैप बढ़ता जाएगा। एनर्जी गैप बढ़ेगा तो जो भी अनपेड इलेक्ट्रॉन होगा वो एक्साइट होके जितनी एनर्जी रिक्वायर करेगा उसका वैल्यू बदलेगी, तो जो एनर्जी वो फेंकेगा उसकी भी वैल्यू बदलेगी। अगर फेंकने वाली एनर्जी विजिबल रेंज में है तो बेटा अलग-अलग एनर्जी की वेवलेंथ या अलग-अलग एनर्जी की फ्रीक्वेंसी विजिबल रीजन में भी कलर तो अलग-अलग ही दिखाती है। तो एक्चुअली इससे ये समझ में आ जाएगा कि लिगेंड की स्प्लिटिंग ही कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, सॉरी, ऑर्बिटल्स की स्प्लिटिंग ही कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये एनसीईआरटी एक एग्जाम्पल से समझाती है। एग्जाम्पल ये है कि निकल का एक कॉम्प्लेक्स है पानी में डला हुआ क्लोरीन के साथ, वैसे वो एनआई के साथ छः पानी है, और ये कॉम्प्लेक्स जब होता है तो देखो यहाँ पे फोटो भी है कि निकल के साथ जब छः पानी रहते हैं एज अ लिगेंड तो आपका जो कॉम्प्लेक्स कलर दिखाता है वो दिखाता है ग्रीन। अभी ई एन मतलब एथिलीन डाइअमीन का लिगेंड मैंने नहीं डाला है, जीरो है वो, तो ये कलर क्या दिखाता है, ग्रीन। जैसे मैं इसका प्रोपोर्शनली मोलर रेशियो वन कर देता हूँ तो अब एथिलीन डाइमीन एक मोल आके घुस जाएगा। जब एथिलीन डाइमीन एक भी घुसा ना बेटा तो वो तो बाइडेंटेट लिगेंड है, तो पानी दुई तो बाहर कर देगा। अच्छा, तो स्प्लिटिंग भी चेंज हो जाएगी, देखो कलर भी बदल रहा है इसलिए। वैसे ही दो आ गए तो ये दो बचेंगे, ये कलर भी, और सारे के सारे आ गए तो कलर भी वॉयलेट हो गया। तो ये कलर आप भूल सकते हो, लेकिन आपको ये बात समझ में आनी चाहिए, वो जो कि आ भी गई है शायद, कि लिगेंड जैसे जैसे आएंगे स्प्लिटिंग बदलेंगे, स्प्लिटिंग बदलेंगे तो कलर बदलेगा। हेलो, नेक्स्ट है complexes with empty d orbital can show, अच्छा complexes empty d orbital can show colour, can नहीं होना चाहिए बच्चों, एक्चुअली ये बात आप लिखना भी मत, ये फालतू है, है ना, हटा देता हूँ। चलो नेक्स्ट, अब कुछ नोट है बेटा, ये आपको BOARDS के हिसाब से पता होनी चाहिए। जैसे रूबी, रूबी क्या होती है, it contains one percent chromium. अब क्रोमियम का आयन आ गया बच्चों, क्रोमियम का आयन मौजूद है तो कुछ ना कुछ तो माइनस भी होगा, क्योंकि अल्टीमेटली रूबी एक सॉलिड मेटल होता है, तो ऑब्वियसली बात है वो एक सॉलिड है, मतलब प्लस के साथ माइनस भी बहुत सारे होंगे। क्रोमियम के साथ अगर कुछ माइनस आ गए तो लिगेंड की तरह बिहेव करेंगे और उसकी स्प्लिटिंग करा देंगे, इसलिए ये भी रंग दिखाता है। तो वही कहता है कि रूबी भले एक परसेंट क्रोमियम कंटेन करता है, which makes it red in colour. सबको पता है रूबी एक, अ, वो होता है हीरा जवाहरात टाइप का, लाल कलर का होता है, तो लाल भी इसलिए होता है क्योंकि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है। नेक्स्ट, बोर्ड के लिए भी काफ़ी ज़रूरी चीज़ है, मेटल कार्बोनाइल्स। अब मेटल मतलब डी ब्लॉक के मेटल, और कार्बोनाइल मतलब आपको ये बात पता होनी चाहिए कि बच्चों सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लिगेंड हमने क्या बनाया है, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लिगेंड क्या बनाया बेटा अपन ने, कार्बोनाइल को। कार्बोनाइल अगर आप देखो बच्चों तो कायदे से है तो भले मैंने चार्ज दिखा दिया, पर नेट चार्ज देखो इसका क्या होगा, जीरो। अच्छा सर, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी ने क्या कहा है? क्रिस्टल फील्ड थ्योरी ने कहा है कि जो कॉम्प्लेक्स बनते हैं वो एक आयनिक कंपाउंड की तरह होते हैं, जिसमें मेटल का पॉजिटिविटी यानी कि इलेक्ट्रॉन की कमी और लिगेंड्स की नेगेटिविटी यानी कि इलेक्ट्रॉन का रिच होना उसके बीच में आकर्षण क्रिएट करता है।
तो अब ये सोचो बच्चों कि कौन सा लिगेंड सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट होना चाहिए था और स्ट्रॉन्गेस्ट मेटल और लिगेंड का बॉन्ड बनना चाहिए था, जो नेगेटिवली चार्ज्ड हो। अगर आप गौर करो तो कायदे से सर जो नेगेटिवली चार्ज स्पीशी होने चाहिए, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लिगेंड तो वो होने चाहिए। आप गौर करो बच्चों, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लिगेंड पता है कौन है? आप अपनी स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में देख लो, जो मैंने भले बोर्ड के लिए लिखवाई है। स्ट्रॉन्गेस्ट लिगेंड है बच्चों कार्बोनाइल, दिख रहा है सबको? तो सर कार्बोनाइल स्ट्रॉन्गेस्ट कैसे है? कायदे से तो किसी नेगेटिवली चार्ज लिगेंड को स्ट्रॉन्गेस्ट होना चाहिए। तो इसके पीछे का रीजन कुछ और है, और वो है मेटल कार्बोनाइल की एक अमेजिंग बॉन्डिंग जो कि BOARDS में भी पूछी जाती है। तो वही हमारा ये स्टार मार्क है कि बॉन्डिंग इन मेटल कार्बोनाइल। ये इतन अगर क्रिस्टल फील्ड थ्योरी कहती है कि प्लस माइनस का अट्रैक्शन है, तो ये तो न्यूट्रल है, ये साला सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कैसे है? तो आइए इसको समझें। मेरी आवाज़ आ रही है सबको? थोड़ा सा अफर्मेशन दे दे भाई, लोग तो हैं मान लो।
Yes sir.
चलो तो बच्चों बॉन्डिंग इन मेटल कार्बोनाइल्स क्या है? देखो कहता है मेटल कार्बन का जो बॉन्ड होता है ना मेटल कार्बोनाइल में, उसके पास ना पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है। भाई कायदे से मेटल और लिगेंड के बीच में जो बॉन्ड बनता है वो तो एक सिग्मा बॉन्ड होता है। यहाँ पे बोला जा रहा है नहीं नहीं सिग्मा नहीं, यहाँ पे सिग्मा के साथ साथ एक्चुअल पाई बॉन्डिंग भी होती है। कैसे हो जाती है, आइए इसको समझें। तो कह रहा है कि उसमें सिग्मा नेचर सिर्फ नहीं है, it have both sigma and pi character. तो कैसे बढ़ गया सर ये बॉन्ड ऑर्डर? अच्छा खैर कह रहा है पाई कैरेक्टर भी है, उसके कारण क्या होता है, which creates an extra attraction. भाई दोनों के बीच में बॉन्ड ऑर्डर बढ़ गया तो बॉन्ड मजबूत हो जाता है। तो bonding between the two, extra attraction, that is bonding between the two, and hence metal carbonyls are relatively much stable complex. इसीलिए कार्बोनाइल बहुत स्टेबल कॉम्प्लेक्स होता है और इसलिए ऐसे लिगेंड को मैंने स्ट्रॉन्गेस्ट माना है। अब क्या है इसमें सर पाई बॉन्ड कैसे आ जाता है, तो समझते हैं इसको। कहता है the metal ligand bond is also termed as synergic bonding. This metal लिखे मतलब ये कार्बन के साथ जब मेटल की लिंकिंग होती है कार्बोनाइल कार्बन के साथ, तो इस बॉन्डिंग को हम कहते हैं सिनर्जिक बॉन्डिंग, है ना। अब ये है क्या, आइए देखते हैं। हालांकि बड़ी छोटी सी फोटो बनाई है इस बच्चे ने, हम्म, मैं एक बार देख लूँ। हालांकि BOARDS में इतना पर्याप्त है काम करना, पर एक मिनट में फोटो देख लूँ, मेरे हिसाब से एक सुंदर फोटो भी होनी चाहिए। हाँ बेटा ये रही, देखो देखो लिखा भी है, प्रॉपर इंग्लिश भी लिखी हुई है। देखो अब इस एग्जाम्पल को मैं समझा देता हूँ। तो आपके मेटल कार्बोनाइल जैसे एक नंबर के क्वेश्चन भी आते हैं, कई बार दो नंबर के भी आते हैं कि एक्सप्लेन सिनर्जिक बॉन्डिंग। तो एक नंबर का है तो वहाँ के पीछे की बात लिख दी, पर्याप्त है। दो नंबर का है तो एग्जाम्पल के साथ फोटो बना देना। देखो क्या है कहानी भैया, सब हम जानते हैं। जैसे मान लो निकल सी ओ चार है, अब न-, मैं कह रहा हूँ निकल और कार्बन के बीच में सिग्मा बॉन्ड नहीं है, ज़्यादा बॉन्ड है। कैसे है सर, देखते हैं। कहता है, अच्छा आप खुद सोचो बच्चों, एन आई सी ओ फोर है, अच्छा तो यहाँ पे निकल है आपके पास, निकल के स्टेट में बच्चों, जीरो के स्टेट में। अच्छा, अगर निकल जीरो के स्टेट में है तो हमने अभी भी इसकी हाइब्रिडाइजेशन देखी, कार्बोनाइल मतलब ये होगा four S, two three D eight, लेकिन कार्बोनाइल एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो सारे के सारे डी भर जाएँगे। हेलो हेलो, तो इसमें जो क-, चार कार्बोनाइल आएँगे वो अपने इलेक्ट्रॉन कहाँ डोनेट करेंगे, ये hybridised S P three orbital में। हेलो, इन चारों को हाइब्रिडाइज करके, बात समझते हो? हेलो, बोलना पड़ेगा भैया।
Yes sir.
अच्छा, तो मैं अब आपको दिखा दे रहा हूँ ये बॉन्डिंग कैसे होती है। भाई मान लो ये निकल का S P three hybridised orbital है, उसमें क्या किया, जो कार्बोनाइल का कार्बन था उसने अपने लोन पेयर सिग्मा बॉन्ड से भेज दिए। देखो लोन पेयर दिख रहा है ना, ये सिग्मा बॉन्ड बन गया। और what is this, this is empty d orbital of metal. Empty d orbital, हालाँकि निकल के केस में एम्प्टी डी नहीं होता है, पर इन जनरल, अ, कॉम्प्लेक्स के केस में डी डी पे ही आता है, तो आप यहाँ कह सकते हो empty hybridised orbital of metal, है ना, empty hybridised orbital of metal. Nickel के केस में तो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल है, हाँ ये हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल डी का यूज नहीं कर रहा, लेकिन डी है तो ना आगे एसपी भी खाली है, तो एक्चुअली ये बन गया सिग्मा बॉन्ड। यहाँ तक किसी को तकलीफ, थोड़ा सा यहाँ हाँ बोलना पड़ेगा, जरूरी चीज़ है। सिग्मा बॉन्ड बन गया, यहाँ तक दिक्कत नहीं है ना।
No sir.
अब, अब, अब बच्चों सीओ, आप मुझे बताओ सीओ क्या एक एटम है कि एक मॉलिक्यूल है?
No sir.
मॉलिक्यूल है। अच्छा, तो ज-, बेटा जो कार्बन इलेक्ट्रॉन दे रहा है वो इलेक्ट्रॉन्स का हक एटॉमिक ऑर्बिटल को होगा कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स को होगा? भाई ये तो मॉलिक्यूल है ना, तो इस सीओ के जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में भर-, भरे होंगे ना। हेलो, इतना तो आपने इलेवेंथ में मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी आपको याद है। हेलो,
Yes sir.
अच्छा, तो अगर आप सीओ को याद करें बच्चों, तो थोड़ा सा मैं आपको, अ, इलेवेंथ भी याद कराता हूं। बच्चों सीओ में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? सर कार्बन में होते हैं छः और ऑक्सीजन में होते हैं आठ। छः और आठ कितना होता है बच्चों? फोर्टीन।
Fourteen.
तो अब ये चौदह, और क्योंकि ऑक्सीजन इन्वॉल्व है तो हम यहाँ पे ऑक्सीजन वाला, अ, एमओटी स्ट्रक-, अ, डायग्राम सोचेंगे। तो बच्चों ऑक्सीजन वाला एमओटी डायग्राम क्या कहता था? सबसे पहले भरता है सिग्मा वन एस, फिर भरता है सिग्मा एस्टिक वन एस, क्योंकि अब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स की बात कर रहा हूँ, फिर भरता है सिग्मा टू एस, फिर भरता है सिग्मा एस्टिक टू एस, फिर, अ, ऑक्सीजन वाले की बात कर रहा हूँ तो क्या भरूंगा पहले? सिग्मा टू पी जेड, फिर पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई, फिर भरता है pi asterisk two P X बराबर pi asterisk two P Y, और लास्ट में भरता है sigma asterisk two P Z. क्यों नहीं भर रहे हो? क्योंकि आवश्यकता नहीं। देखो चौदह इलेक्ट्रॉन भरने, आओ आपके लिए चौदह इलेक्ट्रॉन भरूं, इसमें भर जाएँगे दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, तेरह, चौदह। चौदह इलेक्ट्रॉन्स भर गए बच्चों। हेलो, हेलो,
Yes sir.
अच्छा, अब यही किसी दो इलेक्ट्रॉन्स को आप कोऑर्डिनेट कर दो, तो ये देखो वो वही दो इलेक्ट्रॉन्स मैंने कोऑर्डिनेट कर दिया और सिग्मा बॉन्ड बन गया। अब सोचो क्या कार्बोनाइल का अभी भी जो का-, मॉलिक्यूलर कार्बन है उसका पाई एस्टिक टू पी एक्स बराबर pi asterisk two P Y ये खाली होगा? होगा ना इसका anti, anti bonding molecular orbital pi वाला खाली होगा? अरे बोलो, इस मॉलिक्यूलर कार्बोनाइल कार्बन का क्या बाकी का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल एंटी बॉन्डिंग ही सही पाई एस्टिक वाला खाली होगा जो ऊपर का है, जो कि यहां मैंने लिखा है,
हाँ सर।
खाली होगा। अच्छा, तो खाली ऑर्बिटल क्या बाकी के इलेक्ट्रॉन्स को इनवाइट करेगा? सर होंगे तो करेगा। अच्छा, बाकी के कहाँ हैं बेटा? आप खुद सोचो, जब कार्बोनाइल जैसा लिगेंड आया और डी में एक्स्ट्रा लोन पेयर्स आ गए, तो क्या अब इस निकल का डी बहुत ओवर भरा हुआ नहीं है? भरा हुआ है। तो वही मैं ये जो मैंने जो अलग से लोब दिखाए हैं, ये अलग से जो मैंने लोब दिखाया है, ये अलग से लोब मैं उन्हीं भरे हुए डी ऑर्बिटल्स का दिखा रहा हूं, भले भरा हुआ मैं किसी एक में दिखा रहा हूं, किसमें? इसमें देख लो। और वहां मैंने इंग्लिश लिखी हुई है, ये क्या है? Filled d orbital of metal. Metal के भी डी ऑर्बिटल एक्स्ट्रा फिल्ड होंगे ना लोन पेयर से। अच्छा, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन फिल्ड होंगे तो इलेक्ट्रॉन को तो जितनी ज्यादा जगह मिले डीलोकलाइज होने का मौका मिले उतना अच्छा। तो इसके जो फिल्ड डी ऑर्बिटल है वो बैक बॉन्डिंग कर देते हैं, कहां पे? खाली pi asterisk anti bonding molecular orbital. यहां पे सिर्फ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल लिखा है, मैं आपको याद दिला दे रहा हूं, एस्टिक लगा है मतलब एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अच्छा, ये खाली है, सिग्मा बॉन्ड बन गया तो ये थोड़ा सा पास ही आ गया होगा इसके, तो क्या इसका फील्ड यहां पे बैक बॉन्डिंग नहीं कर सकता? करता है। हेलो हेलो,
यस।
अच्छा, तो अगर ये पहला बॉन्ड सिग्मा था तो ये बैक बॉन्डिंग से बना हुआ बॉन्ड पाई कैरेक्टर नहीं ले आया, ले आया। तो क्या मेटल और कार्बन के बीच में बॉन्ड ऑर्डर नहीं बढ़ गया? बढ़ गया। वही मैं इंग्लिश में अब नीचे लिखने वाला हूं। अब मैं इंग्लिश में ये लिखने वाला हूं आपको कि the M bond C sigma bond is formed by donation of lone pair electron. किसके द्वारा? कार्बोनाइल कार्बन के द्वारा वेकेंट ऑर्बिटल ऑफ मेटल। जो मेटल का वेकेंट यानी कि खाली भले हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल था, उसमें इसने सिग्मा बॉन्ड बना दिया, तो ये पहला बॉन्ड बन गया। फिर मैं कह रहा हूं मेटल कार्बन में एक पाई बॉन्ड भी बनता है, कैसे? By donation of lone pair of electron, किससे? भरे हुए मेटल के डी से। तो from filled d orbital of किसका? मेटल। और कहां जाता है? इनटू खाली एंटी बॉन्डिंग, यहां लिख भी दिया है मैंने, ऑर्बिटल ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड, देखो लिखा भी है पाई एस्टिक। बात समझ में आती? हेलो, और फिर जो नीचे एग्जाम्पल है बच्चों, ये और कार्बोनाइल्स के अजीब अजीब से बॉन्डिंग आती है, ये आप छोड़ सकते हैं बच्चों, ये जेई की बात है, ये आप लिखना भी मत, है ना, ये आपके लिए एक्स्ट्रा बात हो जाएगी। आगे बढ़ रहा हूँ मैं, ये भी एक्स्ट्रा बात हो जाएगी, नहीं करनी है। चलो तो एक बार मैं पीछे आ जाता हूँ, मैंने आपको सिनर्जिक बॉन्डिंग समझा दी। सिनर्जिक बॉन्डिंग में किसी को तकलीफ? यहाँ पे बात, हेलो, नहीं है। अ, बच्चों ये फिर एनसीईआरटी की मेरे हिसाब से एक्सरसाइज के क्वेश्चंस होंगे जो मैंने क्लास में डिस्कस किए होंगे। ये फिलहाल एक्सरसाइज आप बाद में करिएगा, है ना, लेकिन आपको ये मत है, ये सब मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, आप जब अपना अपना लेवल पे क्वेश्चंस करते जाएंगे। अच्छा, जो मैंने वहाँ पे वो बनाया था ना एनर्जी लेवल डायग्राम एमओ का, एमओटी के हिसाब से, ये देखो यहाँ आराम सुंदरता से ही बना हुआ है कि सिग्मा वन है, सिग्मा एस्टिक वन है, सिग्मा टू है, सिग्मा एस्टिक टू है, sigma two P Z, pi two P X, type pi two P, और ये फिर खाली है, पाई एस्टिक, फिर ये सिग्मा है, ये एम टी है, है ना, तो ये बना भी हुआ है। अ, ये जो, अ, एनर्जी लेवल डायग्राम है, अ, सीओ का, अ, हालांकि ब-, सच्चाई बोलूँ तो बेटा आपको, अ, BOARDS में ये जानने की आवश्यकता नहीं है, आप केवल मेटल कार्बोनाइल की उतनी सी थ्योरी लिख दीजिए, आपका एक नंबर का काम हो जाएगा। आपको तो एक्चुअली वो एग्जाम्पल समझाने की भी ज़रूरत नहीं है, है ना। लेकिन फिर भी कभी भी दो नंबर का आ जाता है। और एक्चुअली बेटा मेटल कार्बोनाइल की ये सब जानकारी ना मेंस में बहुत आती है, और ये का-, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी मेंस में तो बहुत आती है, तो इसलिए मैंने नोट करके लिखवा दिया है, आपकी इच्छा हो तो आप लिख लीजिएगा, बाकी मैंने समझा दिया आपको, है ना। ये आपको, अ, अ, एग्जाम्पल्स बाकी के कार्बोनाइल का नहीं लिखना है, ये भी नहीं लिखना है, और ये बात करनी है बेटा, स्टेबिलिटी भी BOARDS में मेंस में आती है, तो ये मैं क्लियर करूंगा, है ना। तो नेक्स्ट हमारा स्टामाक आ जाता है बच्चों, स्टेबिलिटी ऑफ कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स। अब पॉइंट क्या है बेटा, सर कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स के बारे में तो हम ये बात ऑलरेडी जानते हैं कि वो पानी में जाके आयंस में टूटते नहीं हैं। अच्छा, जनरली तो नहीं टूटते हैं बेटा, पर क्या कभी नहीं टूटते हैं? नहीं सर, भाई कायदे से तो कार्बन कंपाउंड भी पानी में नहीं घुलते, कार्बन कंपाउंड्स में भी, अ, ऐसा नहीं होता कि वो इनफ्लेमेबल होते हैं, लेकिन आग तो बच्चों हम में भी लग जाती है, भले दो घंटे लगे, घी लगे, लकड़ी भर लगे, है ना, पर आग तो हमारे में भी लग जाती है। मुक्ति धाम जाके देखो, हमारा भी यही हाल होता है। तो भले पीछे पड़ जाओ तो हर चीज़ में, अ, जो आप करना चाह रहे हो हो ही जाती बात। तो वही वाली बात है कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड भी पानी में जाके आयंस में टूट ही जाते हैं। अच्छा, टूटने में रेजिस्ट करते हैं तो कौन रेजिस्ट करेगा ज़्यादा, जो ज़्यादा स्टेबल होगा। तो आइए वहीं से हम इसकी स्टेबिलिटी को भी डिफाइन कर रहे हैं। आइए बात करें स्टेबिलिटी में, हम पहला पॉइंट लिख रहे हैं कि experimentally the greater be overall stability constant of a complex more will be its stability. एक स्टेबिलिटी कांस्टेंट हम निकाल लेते हैं, अ, कॉम्प्लेक्सेस के केस में, जो कि इनकी स्टेबिलिटी का एक्सपेरिमेंटल प्रमाण है। आइए इस पे समझें हम, जैसे एक्स ये कैसे निकालते हैं तो उसके लिए कुछ एक्सपेरिमेंटल बातें जान लीजिए। कहता मान लो कोई कॉम्प्लेक्स है एम एल फोर, ठीक है मान लिया कॉम्प्लेक्स है तो एल टूटेगा नहीं, पीछे ही पड़ जाओगे तो टूटेगा। कैसे?
अच्छा, इसके टूटने के पहले मैं इसका बनना आपको दिखा रहा हूं। क्यों? क्योंकि इक्विलिब्रियम हम हर चीज पे लगा सकते हैं। कैसे बनना दिखा रहा हूं, देखिए भाई, एम एक एम एक एल के साथ बनाएगा एम एल कॉम्प्लेक्स। अच्छा, ये जो इक्विलिब्रियम अगर मैं ऐसा लिख दूं तो इस इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के वन को मैं कहूंगा concentration of product upon reactant, मैंने लिख दिया के वन। जब एम एल एक और एल को अपने साथ जोड़ेगा तो बना लेगा एम एल टू, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट मैंने लिख दिया के टू। जब एम एल टू एक और लिगेंड को जोड़ेगा बनेगा M L three, equilibrium constant लिख दिया के थ्री। जब एम एल थ्री एक और एल को जोड़ेगा बनेगा एम एल फोर, इसके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को लिख दिया मैंने के फोर। अब बच्चों अगर आप इन चारों इक्वेशंस को जोड़ोगे तो शायद आपको दिख रहा है कि ये जो प्रोडक्ट्स है सबके कैंसिल हो जाएंगे और ये इक्वेशन क्या बचेगी, एक एम और चार एल मिलके बना रहे हैं एम एल फोर। तो इस एम एल फोर का अगर आप इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को लिखोगे के, तो बच्चों पता है ये के किसके बराबर आएगा, ये शायद आपको पता हो नहीं पता तो आज से सुन लीजिए। रिएक्शंस को ऐड करने से इक्विलिब्रियम कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो जाते हैं, तो K one, K two, K three, K four into हो जाएगा। आइए इस चीज़ को मैं आपको नेक्स्ट लाइन नेक्स्ट पेज से दिखा भी दूं। ये देखो एम एल फोर, और इसका जो के होगा ना बच्चों, ओवरऑल के, उस ओवरऑल के को एनसीईआरटी के ना कह के बीटा कहती है, और वही बीटा कहलाता है स्टेबिलिटी कांस्टेंट, जो किसके बराबर हो जाएगा, M L four upon M into concentration of L का पावर फोर। अब जितना बड़ा, जितना ज्यादा वैल्यू इस बीटा की होगी, जितना बड़ा मैग्नीट्यूड इसका होगा, उसका मतलब उतना ही ज्यादा कंसंट्रेशन न्यूमरेटर का होगा, क्योंकि जितना बड़ा न्यूमरेटर उतना ही बड़ा उसका रेशियो। अगर न्यूमरेटर का कंसंट्रेशन ज्यादा है मतलब ये टूट कम रहा है, ये टूट कम रहा है मतलब स्टेबल ज्यादा है। तो इस ओवरऑल इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को मैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के ना कह के बीटा से रिप्रेजेंट करता हूं और स्टेबिलिटी कांस्टेंट कह देता हूं। मेरी बात समझ में आती है बाकी लोगों? और ये बीटा किसके बराबर है, लिखा भी हुआ है, it is equal to K one into K two into K three into K four. कोई दिक्कत? अच्छा, अब स्टेबिलिटी कांस्टेंट के बारे में कुछ और जानकारी मैं कह रहा हूं, इसका उल्टा तो वही कह रहा हूं, the reciprocal of stability constant और फॉर्मेशन कांस्टेंट भी कई लोग बीटा को कहते हैं, इज कॉल्ड इंस्टेबिलिटी कांस्टेंट और डिसोसिएशन कांस्टेंट, क्योंकि उसमें टूटेगा। तो अगर कोई कॉम्प्लेक्स, अ, एक्सपेरिमेंटली काफ़ी सॉरी स्टेबल है तो उसको एक्सपेरिमेंटली चेक करने का तरीका है, उसके लिए बीटा निकाल दो, और बीटा का उल्टा it will be instability constant और डिसोसिएशन कांस्टेंट। कोई दिक्कत? अच्छा, इस बात को एक एग्जाम्पल से भी समझा रहा हूं मैं कि, अ, कैलकुलेट हमसे पूछा, एग्जाम्पल क्या है, एनसीईआरटी का एक्सरसाइज का सवाल है पर हो गया, बता देता हूं। कहता है कि बताओ ओवरऑल, अ, कॉम्प्लेक्स डिसोसिएशन, डिसोसिएट, कहता है नहीं नहीं, calculate overall complex dissociation constant for ये। अब आपको डिसोसिएशन कांस्टेंट निकालना है बच्चों, एसोसिएशन यानी कि स्टेबिलिटी कांस्टेंट नहीं निकालना। डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या हो जाएगा बच्चों, वन अपॉन बीटा।
मतलब उल्टा सोचना है, टूटना सोचना है। तो ठीक है बच्चों, तो आपको बीटा तो अपन ने देख लिया है। बीटा क्या होता है? बी-, बीटा होता है K one into K two into K three. तो लॉग बीटा क्या होगा? Log of K one plus log of K two plus log of K three. आपको एक्चुअली ये कॉम्प्लेक्स के लिए log K one, log K two, log K three, log K four दिया हुआ है। तो अगर K one, K two, K three, K four दिया हुआ है तो लॉग का वैल्यू को पुट करके लॉग सॉल्व कर लीजिए, आपके पास लॉग ऑफ बीटा आ जाएगा। लॉग बीटा कितना आ रहा है, आपने इतना तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में देखा हुआ है, इतना समय दिया हमने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री को, देखो नीचे दिख रहा होगा बेटा। अगर लॉग बीटा 11.9 आया तो बीटा कितना आ गया? 10 की पावर 11.9। अब 10 की पावर 11.9 को कैसे सॉल्व करेंगे, ये शायद मैंने आपको दिखाया हुआ है। कैसे सॉल्व करेंगे? 10 की पावर 11.9 को लिख देंगे अपन, आ, अच्छा पहले वैसे ही रहने देते हैं ना, क्योंकि हमसे बीटा, हमसे तो पूछा गया है डिसोसिएशन कांस्टेंट, तो डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या हो जाएगा बच्चों? 1 अपॉन बीटा। बीटा का वैल्यू अपन ने निकाल लिया which is 10 की पावर 11.9, तो ऊपर क्या हो जाएगा? 10 की पावर माइनस 11.9। अब इसको आंसर तो सर, अ, साइंटिफिक नोटेशन में लगभग दिया जाता है, तो इसको कैसे लिखेंगे? मैंने आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में सिखाया था, 10 की पावर माइनस ट्वेल्व कर दोगे और यहाँ पे आ जाएगा 10 की पावर 0.1, याद है? हेलो, अच्छा अब ये वैल्यू कैसे निकालेंगे सर? 10 की पावर 0 होता है 1 और हर 0.1 के स्टेप में 0.4 बढ़ाते हैं अपन, तो ये लगभग इसमें ऐड कर लेंगे अपन 0.4 को कि एक ही स्टेप चल रहा है 0.1 तक, तो ये हो जाएगा लगभग 1.4 के आसपास। हेलो, एग्जैक्ट वैल्यू लिखी हुई है एनसीईआरटी में, हालांकि 1.02 पर 1.4 भी आप लिख लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ में आती? हेलो, चलो आगे आते हैं बच्चों अपन। अ, बेटा कुछ और ये केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ की बात नहीं बच्चों, लेकिन एडवांस की बात है, इसको छोड़ सकते हो आप बोर्ड के हिसाब से। हालांकि यहाँ लिखा हुआ है ये जेईई मेन 2019 में है, पर चलो छोड़ो, ये आप छोड़ सकते हो। एक, जब नॉर्मल चीज़ में हाँ नहीं आ रहा तो क्या फालतू मैं ओवरलोड करूँ, ठीक है। जिसको देखना हो ये फैक्चुअल बातें हैं, आप ये देख सकते हो, पर मेरे हिसाब से छोड़ दो अभी क्योंकि भूल जाओगे। कलर ऑफ सेम नहीं बच्चों, ये सब एक्स्ट्रा बातें हैं एडवांस के लिए, सब छोड़ सकते हो आप। बस बच्चों आपका coordination chemistry यहीं से समाप्त होता है। मैं इसको हटा दूं और रिकॉर्डिंग बंद कर दूं। रिकॉर्डिंग कहाँ है भैया? ये रही।